India post payment bank यानी IPPB में आप दो प्रकार के बचत खाते खुलवा सकते हैं। एक होता है रेगुलर बचत खाता और दूसरा होता है प्रीमियम अकाउंट। तो आपके लिए कौन सा खाता खुलवाना सही रहेगा, आइए जानते हैं इस वीडियो में। नमस्कार, आप देख रहे हैं Postal Dost. पहले हम जल्दी से दोनों खातों में क्या-क्या समानता है वह जान लेते हैं। यहाँ पर दोनों प्रकार के अकाउंट आप किसी भी Post office के अंदर या पोस्टमैन के पास में खुलवा सकते हैं। दोनों ही अकाउंट हाथों हाथ खुलते हैं और दोनों में किसी प्रकार का फॉर्म आपको नहीं भरना पड़ता है। यहाँ पर आपकी डिटेल आधार केवाईसी से प्राप्त की जाती है, तो जो भी आधार में डिटेल होती है वह डिटेल ऑटोमेटिक यहाँ पर सिस्टम में आ जाती है। दोनों ही खातों पर आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड मिलता है, जो कि आपके मोबाइल के अंदर ही सेव रहता है और आपको फिजिकली यहाँ पर कोई कार्ड या पासबुक नहीं मिलती है। यहाँ पर दोनों ही अकाउंट के अंदर कोई मिनिमम बैलेंस मेंटेन करने की आवश्यकता नहीं होती है। इसके अलावा IPPB के रेगुलर और प्रीमियम अकाउंट के अंदर आपको मंथली या छः महीने या बारह महीने से आपको फ्री स्टेटमेंट अपने ईमेल पर मिल जाता है, जो कि आपको अकाउंट ओपनिंग के समय ही सिलेक्ट करना होता है। साथ ही अपनी ईमेल आईडी वहां पर अपडेट करवानी होती है। दोनों ही खातों पर आपको एक mobile app IPPB mobile banking मिलती है, जिसके द्वारा आप आईएमपीएस, यूपीआई और नेफ्ट के साथ आरटीजीएस कर सकते हैं। ये सुविधाएं आपको पोस्टमैन या Post office के थ्रू भी अपने अकाउंट पर मिल जाती है। आप दोनों ही प्रकार के अकाउंट को अपने Post office के बचत खाते के साथ में लिंक कर सकते हैं और वहां से पैसा स्वीप इन और स्वीप आउट के माध्यम से एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट के अंदर भेज सकते हैं। दोनों ही खातों में आपको वर्चुअल डेबिट कार्ड के लिए चार्ज यहाँ पर देना होता है, जो कि एक बार पच्चीस रुपये लिया जाता है और पाँच साल तक आपका वैलिड रहता है। इंटरेस्ट रेट दोनों ही खातों में सेम है। यहाँ पर आपको एक लाख तक की राशि पर दो परसेंट ब्याज दर मिलती है और एक लाख से ऊपर जो भी अमाउंट आपका पड़ा रहता है उस पर आपको 2.25% के हिसाब से ब्याज दर मिलती है। कुल मिलाकर प्रीमियम अकाउंट आपके रेगुलर अकाउंट का ही एक अपग्रेड है, जिसमें आपको कुछ एडिशनल सुविधाएं यहाँ पर मिलती है। तो वो कौन-कौन सी सुविधाएं हैं, आइए जान लेते हैं। रेगुलर बचत खाते के अंदर यदि आप एक लिमिट से ज़्यादा कैश ट्रांजैक्शन करते हैं तो वहाँ पर आपको चार्जेस देने होते हैं। जैसा कि आप दस हज़ार से ज़्यादा डिपॉजिट मंथली करेंगे या पच्चीस हज़ार से ज़्यादा का विड्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको कैश ट्रांजैक्शन चार्ज देना होगा। उसका डिटेल वीडियो हमारे चैनल पर पहले से है और आप उसको देख सकते हैं। जबकि प्रीमियम अकाउंट आपको ओपन करवाने के बाद में यहाँ पर कैश ट्रांजैक्शन की कोई लिमिट नहीं रहेगी। आप कितना ही कैश डिपॉजिट करवाएं, विड्रॉल कराएं, आपको कोई चार्ज नहीं देना होगा। साथ ही रेगुलर सेविंग अकाउंट के अंदर यदि आप Post office के बाहर या अपने घर पर कोई लेन देन करवाते हैं तो उस कंडीशन में आपसे डोर स्टेप चार्जेस लिए जाते हैं, जबकि प्रीमियम अकाउंट में आपको किसी भी सर्विस का डोर स्टेप चार्जेस नहीं देना होता है।
इसके अलावा जब भी लागू होगा आपको IPPB के बचत खाते के अंदर मिनिमम बैलेंस मेंटेन करना होगा और आपसे एएमसी चार्ज यहाँ पर लिया जाएगा, जबकि प्रीमियम अकाउंट होने पर आपको वह एएमसी चार्ज नहीं देना होगा, लेकिन वहां पर आपको मिनिमम 2000 का बैलेंस मेंटेन करना होगा। रेगुलर बचत खाते के अंदर आपको किसी प्रकार का कैशबैक यहाँ पर नहीं मिलता है, जबकि प्रीमियम अकाउंट पर महीने के पहले इलेक्ट्रिसिटी बिल पर आपको पाँच रुपये कैशबैक यहाँ पर मिल जाएगा। इसके अलावा यदि आपको डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट बनवाना होता है तो आपको कोई डिस्काउंट रेगुलर सेविंग अकाउंट में नहीं दिया जाता है, जबकि प्रीमियम अकाउंट धारकों को यहाँ पर 50% डिस्काउंट डीएलसी चार्जेस के अंदर दिया जाएगा। इसके अलावा यदि आप India post payment bank का रेगुलर सेविंग अकाउंट खुलवाते हैं तो वह फ्री है, जबकि प्रीमियम अकाउंट आपको दो सौ रुपये से खुलवाना होगा और उसमें से आपको डेढ़ सौ रुपये plus GST first year premium account charges के रूप में यहाँ पर काट लिए जाएंगे। रेगुलर बचत खाते में आपको किसी प्रकार का चार्ज अगले साल भी नहीं देना होता है, जबकि प्रीमियम एसपी अकाउंट के अंदर आपको दूसरे साल निन्यानवे रुपये प्लस जीएसटी यानी एक सौ सत्रह रुपये यहाँ पर देने होंगे। आपको बता दें कि दोनों ही खातों में एसएमएस चार्जेज आपको देने होंगे। इसी प्रकार की महत्वपूर्ण जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। अधिकांश लोग वीडियो तो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो उनसे स्पेशल रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। नमस्कार, जय हिंद।